हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको कराने वाली हूँ class 9 का हिंदी का पेपर solution. ये अर्धवार्षिक परीक्षा आप दे सकते हैं, लेटेस्ट है। ओके, पिक इसका थोड़ा सा ब्लर है क्योंकि पेपर मेरे पास नहीं है, मैंने पिक मंगवाया है जिस स्टूडेंट ने इसको भेजा है, तो ये जैसा है वैसे ही मैं आपको करवा रही हूँ। थोड़ा सा क्लियर आपको नहीं दिख रहा होगा, मैं आपको बोल के अच्छे से समझा दूंगी। ओके, इससे आपको आइडिया लग जाएगा कितने चैप्टर्स आपको तैयार करने हैं और कहाँ से क्वेश्चन पुटअप किए जा रहे हैं, कौन कौन से चैप्टर्स इंपॉर्टेंट है। ओके, आपको फर्स्ट टर्म का पेपर प्रोवाइड करवाया था, उसमें से देखो जीवन परिचय मिल रहे हैं, व्याख्याएं मिल रही हैं, तो वही चैप्टर्स होते हैं, बस halfyearly में थोड़ा सा एक्स्ट्रा आपको पढ़ना पड़ता है, दो तीन चैप्टर आपको एक्स्ट्रा पढ़ने पड़ते हैं। ओके, तो इसमें हो जाएगा शुक्ल। आदिकाल को अन्य किस नाम से जाना जाता है, तो इसके बहुत सारे नाम हैं, यहाँ पे आंसर हो जाएगा वीरगाथा काल। रानी केतकी की कहानी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो ये है इंशाअल्लाह खा। ओके, मैं बोल के आपको बता दे रही हूँ। बीजक, आपको मैंने कबीरदास का जो जीवन परिचय करवाया था उसमें बताया भी था, तो ये है कबीर। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है, किस काल को हिंदी काव्य का स्वर्ण युग कहा जाता है, तो ये भक्ति काल को कहते हैं। ओके, मंत्र कहानी के लेखक बहुत ही फेमस हैं प्रेमचंद्र, इनके उपन्यास हैं गबन, गोदान, सेवा सदन, बहुत पूछे जाते हैं। भक्ति काल के कवि सूरदास हैं, तुलसीदास हैं, मीराबाई हैं, तो इसमें ऑप्शन ये हो गया। ओके, अब ये देखो यहाँ पे श्रृंगार रस का स्थायी भाव पूछ लेगा तो रति हो गया, तो आपको नाइन्थ में दो ही रस पढ़ने हैं, श्रृंगार रस का स्थायी भाव रति हो गया। एक आपसे पूछ लेगा वीर रस का, अगर वीर रस का पूछा जाए तो उसका होता है उत्साह, ठीक है। शांत रस आपके सिलेबस में है नहीं, उसका होता है निर्वेद, तो आपको दो ही रस पढ़ने हैं। अब इससे क्वेश्चन अगर बनेगा तो क्या बनेगा, या तो श्रृंगार रस का पूछेगा या फिर वीर रस का पूछेगा। ओके, तो कोई भी पेपर कोड आ जाए आपको टेंशन नहीं लेनी है। अब चौपाई की आपको डेफिनेशन अगर पता है, प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्रा होती है। ग्रामर मैंने बहुत अच्छे से करवाई है, प्लीज़ देख लीजिएगा, तो सोलह हो जाएगा। ओके, अब इससे क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि ये कैसा छंद है, सममात्रिक है या विषम मात्रिक है, तो सोलह सोलह मात्रा होती है तो सममात्रिक हो जाएगा। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं, कोई भी कोड आ जाए आप इजीली कर लेंगे। अब दोहा छंद के यहाँ पे पहले और तीसरे में पूछ लिया कितनी मात्राएं होती हैं, तो पहले तीसरे में तेरह तेरह होती हैं और दूसरे चौथे में अगर पूछा जाए तो ग्यारह ग्यारह। ओके, मैं आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी बता रही हूँ, इससे आपका एक भी क्वेश्चन छूटे ना। ओके, ये देखो मैंने बहुत अच्छे से आपको करवाया चैनल पे, तरुण तनुजा तटतमाल तरवर बौछाए, तो ता वर्ड यहाँ पे बार बार आवृत्ति हो रही है, है ना। एक वर्ड की आवृत्ति जब बार बार होती है तो वहां पर अनुप्रास अलंकार होता है। ठीक है, तो आपके नाइन्थ क्लास में क्या है, अनुप्रास अलंकार है, यमक है, श्लेष है, उत्प्रेक्षा नहीं, ये टेंथ क्लास में है। ओके, उपमा भी टेंथ क्लास में है, तो बचा क्या ये दो। अब यहाँ पे देखो जहाँ पर शब्दों की पुनरावृत्ति हो और उनका अर्थ अलग अलग हो तो वहां पर होता है यमक अलंकार। जैसे सजना है मुझे सजना के लिए, तो यहाँ पे सजना वर्ड दो बार हुआ, एक पति के लिए बोला, एक सजना संवरना के लिए। कनक कनक ते सौगनी, वहाँ पे कनक का अर्थ होता है सोना, एक में होता है धतूरा। तो ये सारे एग्जाम्पल यमक अलंकार के हैं। ओके, क्लियर। अब समास देखो, कर्मधारय द्विगु, ये टेंथ क्लास के सिलेबस में, तो बच्चे कौन से, ये दो ऑप्शन, ऐसे भी आप एलिमिनेट कर सकते हो। यथाशक्ति में कौन सा समास होगा, तो ये हो जाएगा अव्ययी भाव। ओके, अब पर्यायवाची से अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा तो नॉर्मल से आपने सिक्स सेवन एट क्लास में अच्छे से पढ़े होते हैं तो ईजिली आप कर लेंगे, ठीक है। सूर्य का पर्यायवाची इसमें कौन सा नहीं है? व्योम नहीं है, ये आकाश का होता है, बाकी ये तीनों हैं। यहाँ पे वर्तनी जो शुद्ध है, कवित्री ऐसे नहीं लिखते, हमेशा यहाँ पे आता है, ठीक है, बा पे नहीं आएगा। वाल्मीकि में बड़ी क्या आएगी तो ये गलत है, ये छिपकली होगा, तो बचा कौन सही है? ये सही है। ओके, तो ये तो आप नॉर्मल से भी कर लोगे, कोई भी कोड आ जाए। श्वास का तद्भव, ये तत्सम होता है, तद्भव होता है हिंदी का वर्ड, तो श्वास को क्या बोलते हैं? सांस बोलते हैं। अज्ञान का विलोम आप इजली कर लेंगे, ज्ञान हो जाएगा। मक्खी, अब मक्खी तो कोई हिंदी का वर्ड है तद्भव, और उसको संस्कृत में क्या बोलते हैं? मच्छिका बोलते हैं, ठीक है। पाप का विलोम कितना सिंपल है, पुण्य। हिमांशु, सुधांशु, इंदु, ये किसके पर्यायवाची हैं? चंद्रमा के, ठीक है। और पृथ्वी के क्या होते हैं? भू, धरा, जमीन, आकाश के नभ, गगन, अंबर, सूर्य का दिनकर, दिवाकर, भास्कर, तो पर्यायवाची हुआ, विलोम शब्द हुआ, ये आप पहले से पढ़ते आते हो, इसलिए आप। अब यहाँ पे देखो ये क्वेश्चन फर्स्ट टर्म का जो मैंने आपको पेपर प्रोवाइड करवाया था उसमें भी मंत्र में से क्वेश्चन पूछे गए थे। मूर्ख आ जाए, मोटर चली गई या फिर मृणालिनी वर्ड आपको कहीं भी मिल जाए तो वो चैप्टर है मंत्र। मंत्र एक कहानी है जो कि एमसीक्यू में पूछा गया, ये किसकी है? प्रेमचंद की। तो पाठ का नाम तो मंत्र हो गया और लेखक का नाम आप क्या लिखेंगे? प्रेमचंद। क्लियर। फर्स्ट टर्म के पेपर में भी इसमें से पूछा गया था। तो halfyearly में बस आपको दो तीन चैप्टर एक्स्ट्रा पढ़ने होते हैं और आपका पूरा क्लियर हो जाएगा। माँ बाप ने क्या नहीं देखा? माँ बाप ने क्या नहीं देखा? नौका जलमग्न होने का क्या अर्थ है? इनके क्वेश्चन देख लेते हैं। माँ बाप ने बेटे का सेहरा नहीं देखा था, ठीक है। तो आप क्या लिखेंगे इसका आंसर सेकंड वाले का? माँ बाप ने बेटे का सेहरा नहीं देखा। और जो थर्ड क्वेश्चन है, नौका जलमग्न होने का अर्थ क्या है? तो उसका अर्थ होता है सहारा नष्ट हो जाना। ओके, एक ये चैप्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट है halfyearly exam के लिए, ये इस चैप्टर से आपसे क्वेश्चन जरूर पुटअप किए जाएंगे। सोन जूही आपको मिल जाए तो ये चैप्टर है गिल्लू, गिल्लू एक गिलहरी का, ठीक है। और ये रचना भी है महादेवी वर्मा की, गिल्लू, नीरजा, निहार, यामा, ये आपको याद कर लेनी है। ये चॉइस में है, आपको एक ही पैसेज करना है इसमें से, मैं आपको दोनों बता दे रही हूँ क्योंकि halfyearly exam के लिए चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सोन जूही मिल जाए आपको, ठीक है, पीली कली या फिर गिल्लू आ जाए तो चैप्टर कौन सा ये गिल्लू, तो पाठ का नाम तो हो जाएगा गिल्लू और लेखिका का नाम है महादेवी वर्मा। लेखिका जो है वो है महादेवी वर्मा। इनकी बहुत फेमस रचना है गिल्लू, नीरजा, निहार, यामा, आपको अच्छे से याद कर लेनी है। रेखांकित अंश की व्याख्या क्या होती है? बस जो यहाँ से लिखा है ना, अपने थोड़ा सा अपनी भाषा में इसको लिख के आपको यहाँ तक लिख देना है सेम। आपको कुछ भी ना आए तो आप यही इतना लिख दीजिएगा। गिल्लू की जो समाधि थी वो कहाँ दी गई थी? तो सोन जूही की जो जड़ थी, जो लता थी, उसी के नीचे उसकी समाधि दी गई थी, ठीक है। तो आपको तीनों आंसर मैंने बता दिए, ईजिली आप कर लेंगे। तो कोई भी कोड आ जाए आपको यही चैप्टर्स पढ़ने हैं। प्रेमचंद का पढ़ लीजिएगा, बात वाला, ठीक है, महादेवी वर्मा का। स्टार्टिंग के आपको पांच चैप्टर पढ़ लेने, आपका कवर हो जाएगा।
ऐसे ही आपको काव्य में स्टार्टिंग के पाँच चैप्टर पढ़ने हैं। ये देखो कबीर वाला पूछ लिया गया है, जो कि मैंने आपको फ़र्स्ट में भी करवाया था, और एक आपको मीराबाई का पढ़ लेना है। मीराबाई की जो पदावली है उसमें से लिया गया है। बहुत सिंपल है। आप कैसे लिखेंगे? प्रस्तुत पद्यांश हमारे पाठ्यपुस्तक काव्य खंड के मीराबाई द्वारा रचित पदावली से लिया गया है। ये इसका संदर्भ हो गया। मीराबाई ने किस धन को प्राप्त कर लिया था? आप लिख देंगे राम रतन रूपी धन को प्राप्त कर लिया है। तीसरा क्वेश्चन है, मीराबाई ने किस सागर को पार कर लिया है? तो संसार रूपी सागर को पार कर लिया है। किसको? संसार रूपी सागर को। ओके, तो halfyearly के आपको यही चैप्टर पढ़ने हैं। एक रहीम का पढ़ लीजिए, एक कबीर का, एक मीराबाई का, इन्हीं में से आपसे पूछा जाएगा। अब संस्कृत के लिए मैं आपको बता दूं कौन कौन से आपको चैप्टर पढ़ने हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक आपको सुभाषितानि पढ़ना है, एक सदाचार वाला पढ़ना है, एक आपको पुरुषोत्तम राम वाला पढ़ना है, और एक है ये सिद्धि मंत्र। ठीक है, ये चैप्टर्स आप पढ़ लीजिए, आपकी व्याख्या भी आपको मिल जाएगी और जो श्लोक की हिंदी पूछी जाती है वो भी आपको मिल जाएगा। अभी मैं आपको दोनों का solution दिखा दूंगी तो आप देख लीजिएगा, क्योंकि ये चैप्टर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसी में से आपसे व्याख्या पूछी जाएगी। ओके, ये है पुरुषोत्तम राम वाला चैप्टर, ठीक है, उसमें से पूछा गया है, अभी आपको ये भी बता दूंगी। और ये है सुभाषितानि में से, ठीक है, ये चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सुभाषितानि, सिद्धि मंत्र, पुरुषोत्तम राम, यही आपको पढ़ लेने हैं halfyearly के लिए। इधर से देखो दीपदान, एकांकी और नए मेहमान दोनों पूछ लिए गए। तो इसमें तो आपको मैंने पन्ना धागा करेक्टर करवा दिया है, इसमें इसमें आपको नए मेहमान वाला करवा दूंगी, ठीक है। इसमें आपको एक करेक्टर करवा दूंगी अभी, और ये मैं लिंक शेयर कर दूंगी, मैंने करवा रखा है, ये आपको मिल जाएगा। इधर से आपको जो अच्छा लगे, दोनों ही सिंपल है, कर लीजिएगा। फर्स्ट टर्म में जो जीवन परिचय आए थे वही देखो इस पर भी पूछ लिए गए। तो जीवन परिचय के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है, बस बस आपको मेन मेन स्टार्टिंग के पढ़ लेने। ओके, ये सभी इंपॉर्टेंट है, तो ये आप तैयार कर लीजिएगा। और इनकी दो दो रचनाएं, एक आपको श्लोक लिख देना है, और इधर से मैं आपको आपको दो ही क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। राम का जन्म कौन से वंश में हुआ था, ये फर्स्ट में भी पूछा गया था, तो इक्ष्वाकु वंश में हुआ था, ठीक है। मैं आपको चारों ही बता दूंगी। ओके, आपको दो करने हैं। संस्कृत के लिए आपको यही चैप्टर्स पढ़ने हैं, इन्हीं में से एक एक क्वेश्चन पूछा जाता है। मुहावरे बहुत ईजी आए हैं। अक्ल का दुश्मन होना, महामूर्ख होना, ठीक है, ईद का चांद होना, गायब हो जाना, आम के आम गुठलियों के दाम, दोहरा लाभ होना, बहुत सिंपल है, इजीली आप कर लेंगे। अब संस्कृत का solution देख लेते हैं और नए मेहमान वाला करवा देते हैं। ओके, एक श्लोक देखो ये वाला दिया गया है, तो ये सुभाषितानि से लिया गया, तो आप कैसे लिखेंगे? प्रस्तुत श्लोक हमारे पाठ्यपुस्तक संस्कृत खंड के, अपनी भाषा में हम लिखेंगे, कैसे लिखेंगे? प्रस्तुत श्लोक हमारे पाठ्यपुस्तक संस्कृत खंड के स्वास्थानिक नामक पाठ से लिया गया है। ओके, ऐसे आपको संदर्भ लिखना होता है, बस चैप्टर नेम चेंज हो जाएगा। ओके, अब इसकी हिंदी आपको ये लिख देनी है यहाँ तक, क्लियर।
ये पुरुषोत्तम राम वाला है। इसका संदर्भ आप कैसे लिखेंगे? प्रस्तुत श्लोक हमारे पाठ्यपुस्तक संस्कृत खंड के पुरुषोत्तम राम नामक पाठ से लिया गया। क्लियर? उसके बाद ये आपको हिंदी लिख देनी है। तो दोनों ही मैंने आपको बता दी, जो अच्छा लगे कर लीजिएगा। अब ये देखो, एक आपसे ये वाला पूछा गया पैसेज, तो इसका संदर्भ आप कैसे लिखेंगे अपनी भाषा में? प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक संस्कृत खंड के सदाचार नामक पाठ से लिया गया। ये नॉर्मल इसमें सही लिखा हुआ है तो आप ऐसे लिख दीजिएगा। उसके बाद ये आपको व्याख्या लिख देनी है। चॉइस में ये वाला पैसेज है, मैं आपको दोनों बता रही हूँ कि दोनों ही चैप्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सिद्धि मंत्र भी ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, सदाचार वाला भी इंपॉर्टेंट है और स्वास्थ्य वाला भी इंपॉर्टेंट है। halfyearly के एग्जाम में इनमें से क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे, कोई भी कोड आ जाए, ठीक है। तो इसका संदर्भ आप लिख देंगे, वही सेम रहेगा, बस चैप्टर नेम आपको क्या लिख देना, सिद्धि मंत्र से लिया गया है, सिद्धि मंत्र से लिया गया है। ये आपको व्याख्या कर देनी है, जो आपको इजी लगे दोनों में से एक करना गया। नए मेहमान एकांकी में पात्र पूछा गया तो रेवती की जगह आप ये वाला विश्वनाथ वाला कर लीजिएगा, ठीक है। पन्नाधाय का मैंने आपको करवा ही दिया है, फर्स्ट टर्म के एग्जाम में मैंने पन्नाधाय का करवाया था, वो आप देख लेंगे, और ये वाला, ठीक है, दोनों में से एक हंड्रेड परसेंट आपको मिल जाएगा। अब संस्कृत के क्वेश्चन देख लो, एक तो ये वाला पूछा गया है, इसमें सत्य लगाना है बस आपको, दो ही करने हैं आपको चार में से, एक ये वाला पूछा गया है, ये देखो फर्स्ट टर्म में पूछा गया था वही सेम पूछ लिया गया, राम का जन्म कौन से वंश में हुआ, इक्ष्वाकु वंश में। एक ये रामदास कहाँ रहता था, तो नारायणपुर में। और ये आपका संस्कृत में भी क्वेश्चन पूछा गया है कि रामदास नारायणपुर में रहता है, तो आपको यही संस्कृत उसमें लिख देनी है, तो ये दोनों में काम करेगा। अभी आपको दिखाती हूँ कहाँ पे आप लिखेंगे, ओके। तो ये मैंने आपको दोनों बता दिए हैं, इधर से आपको ये भी बता दिया, ये स्वास्थ्य आने वाले में से करवाई दिया, इधर से नए मेहमान बता ही दिया, ठीक है। एक आपको श्लोक लिख देना, जो इस पेपर में आते हैं वो आपको छोड़कर कोई भी आपको जो याद हो अपनी बुक का वो आप लिख देंगे, ठीक है। ये मैंने आपको चारों ही बता दिए हैं, ये हो ही गया। अब ये देखो, वह पढ़ता है तो आप कैसे लिखेंगे, वह को पढ़ता है तो वाई को ऐसे लिखते हैं, अगर गर्ल होती तो सा लिखा जाता है, ठीक है। ये भी मैंने आपको बहुत अच्छे से करवाया टेंथ क्लास में, तो नाइन्थ टेंथ दोनों का सेम ही है संस्कृत अनुवाद, तो ईजिली आपको आ जाएगा, देख लीजिएगा, ठीक है। तो सा लिखेंगे, पढ़ता है तो पठती, वर्तमान काल है ना तो पठती, क्लियर। राम विद्यालय जाता है तो इसमें आप लिखेंगे रामः विद्यालयम जाता का हो जाएगा गच्छति, क्योंकि ये भी वर्तमान काल है। पढ़ता है तो पठती, जाता है तो गच्छति, तो रामः विद्यालयम गच्छति, दो ही पूछे गए। अब ये देखो रामदास वाला आ गया, रामदास नारायणपुर में रहता है, तो सेम अभी मैंने जो आपको इसमें आंसर करवाया था आपको यही लिखना है, रामदासा, यहाँ पे आप लिखेंगे नारायणपुरे और निवसति।
तो दो ही पूछेंगे, आप इजीली कर लेंगे। और ये तो बहुत सिंपल है, ठीक है, इजीली आप लिख ही लेंगे। तो मैंने आपको पूरा डिटेल में बहुत अच्छे से समझाया कौन कौन से चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं। I hope आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। फिर भी कोई डाउट हो तो पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा। और नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ जैसे ही मेरे पास पेपर आते जाएंगे मैं आपको प्रोवाइड करवाती जाऊँगी। Okay, thank you so much.